चुनौती की पिश्ली कड़ी में हमने देखा कि कैसे उत्तराखंड के कई इलाके पलायन की मार झेल रहे हैं। आज हम गौर करेंगे उन वजहों पर उन मुद्दों पर जो इस पलायन को बढ़ावा दे रहे हैं। और साथ ही जानेंगे कि इस हालात से जूजने के क्या उपाए हो सकते हैं। इस खुपसूर्ती को हमेशा के लिए छोड़ कर भला कोई कैसे पलायन कर सकता है। खुपसूर्ती तो जिन्दगी में उर्जा दीती है। जीने के नए तरीके सिखाती है। लेकिन ये पलायन दर्दनाक सचाई है उत्राखंड के ज्यादातर हिस्सों की। खास कर उन गावों की जो मोटर मार्गों से दूर बसे हैं। जहां मूल भूत सुविधाओं की कमी इनसानी जजबे को तोड़ कर रख देती है। लेकिन पलायन सिर्फ एक जगा को छोड़ कर जाने को ही नहीं कहते है। किसी एक जगा पर टिक कर ना रहना भी। पलायन का ही रूप है। उत्राखंड में इसको चरितार्थ करते हैं ये खाना बदोश गडरिये। साल में नौ से दस महीने ये लोग अपनी फेडों और बक्रियों को लेकर इस पहाड़ी इलाके के एक कोने से दूसरे कोने तक खूंते ही रहते हैं। कोई ठहराब नहीं है इनकी जिन्दगी में। गर्मियों के दिनों में ये लोग तेरा डालते हैं भारत-चीन सीमा से सटे इलाकों में। और सर्दियां शुरू होते ही ये उत्राखंड के निचले हिस्सों में आ जाते हैं। ये भेडें और इनसे निकलने वाली उन ही इनकी जीविका का बड़ा साधन है। आप कह सकते हैं कि उत्राखंड के ये गडरिये हमेशा ही पलायन में रहते हैं। इनके लिए सबसे जरूरी है अपनी भेडों और बकरियों के लिए चारागाह तलाश करना। और फिर एक चारागाह से दूसरे चारागाह का सफर लगबख पूरे साल ये चलते ही रहते हैं। मोसम की हर मार को छेलते हैं ये गडरिये और खाना भी इन्हें देरा डालने के बाद ही नसीब होता है। लेकिन इस कभी न खत्म होने वाले सफर से ठक से गए हैं ये लोग। अब इस पेशे में वो बात नहीं रही वो आमदनी नहीं रही जो पहले हुआ करती थी। बहुत कुछ बदल गया है। अब कहां से आ रहे हैं अब तो हमसर घर्मी हो रहा है तनकूर से वाभिस हो रहे हैं तनकूर से आप चले ठाप जो ऺड़ है इस अब आपको किश्त कर रहा है किसे ने आपको कश्त इसने पगरी को पहले बुट्टी में तो गास यह जानो अज़गर जानव है आते जाते हैं एक किसमें तिस तरी मैं ष्टाइब लेता है वारा तो ये काम आप बचपन से रहे हैं? साथ साल से कर रहा हूं है अब आपका क्या उमर है? तो आप बुग्यालों में भी जाते हूं यह बताईए आपके जो बच्चे हैं क्या वो भी इस काम को आगे जारी रखेंगे नहीं रखेंगे सर आज के देड़ में कोई निरुखेंगा बच्चे आप जमाना कुछ बदल गया है लोग बाग और काम कर रहें यह जिसे बारिज जाए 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 सardi mównos, बार भी बच जाता हुए, आठे में परहद केुशना, निक भी आर्फ व मंगज paid रहाँ से राप्स कमन आज बरगा zirज दो बचमा थे हो दो चलना शुरू करते हुए मैं यह फ़िझा बचलों यह एक बचाह वा, बोरे घारे में यह श्रमान ऱवन पैक टिया कि अपर पहार जहांड़ा देने जुलाए में लिएज गॉन चुलाएंनाओ में कि छाएंगल के वहा है मिलाएज गों घाए्ट Western smiling भ्रौौ गॉआसे हैस देखे कि शानके लाटिष ए झायेजिए रचा कहां चलेगी शीत लहर? कहां पड़ेगी बर्फ? किधर गरजेंगे बादल? कहां खिलेगी धूप? किस इलाके पर है तूफान का साया? और कैसे करें खेती? मौसम के बदलते मिज़ाज में देखिए मौसम खबर रोजाना सुबह साढ़े आठ बजे और साढ़े दस बजे दीदी किसान पर हम आ रहे हैं आपके गाउं घूमते फिर्टे का कारवा पहुँच चुका है मतुरा में हम आ पहुँचे हैं कांगरा जिले में सामाने ज्यान के पूछेंगे सवाल वाशिक पुष्कर मेला किस राजी में आयोजित किया जाता है? इन में से क्या जैविक रूप से नश्ट नहीं होता है? इसके लिए इनके पास चार आप्शन्स हैं एक अनुमान के मताबिक पूरे उत्राखंड में ग्यारा सो से भी ज्यादा ऐसे गाओं हैं जहां से पूरी आबादी ही पलायन कर चुकी हैं इन गामों में खेत बंजर में तब्दीर हो चुके हैं घर के बाहर लगे तालों में जंग लग चुका है और कई जगा तो ये सूने पड़े मकान खंधरों में बदलना शुरू भी हो चुके हैं जाहिर है अगर रहने वाले ही नहीं होंगे तो इन गामों से जिन्दगी ही लुप्थ हो जाएगी अंग्रेजी में ऐसी जगाओं को कहेंगे गोस्ट विलिज यानि की भूतों का गाउँ पलायन की पीड़ा जेलते ये गाम तो है ही साथ ही इन खूबसूरत वादियों में कई ऐसे गाउं भी हैं जहां से पलायन की प्रक्रिया लगादार जारी है ऐसा ही एक ग्राउं है लोहा कोट यहां की करीब तीस प्रतिशत अबादी पलायन कर चुकी है लोहा कोट के ग्राम प्रमुख है शंकर सिंग सामंत वो मानते हैं कि सरकार इस पलायन को रोकने की कोशिशें तो कर रही है पर यहां रहने वालों की दिक्तें भी तो पहाड जितनी उच्छी और बड़ी है कि 20 से 30 परसंट या 35 परसंट आदमी यहां से माइगरेशन हो चुका है उसके लिए मेन कारण है कि सबसे पहले शिक्ष्या तो नया पद्धेदी शिक्षा चले वो शिक्षा आजकल पुराने जो शाब से बदली हुए तो हर कोई आदमी आगे बढ़ना चाहता है तो इस समं बीपारी के लिए भी आमको यहां से 25 किलो मेटर जाना पड़ता है वो भी कोई बी और वहां जाके भी हम लोगों को यसी सुविदानी है जो कि यहां से भी कोई क्षोटा मटा किस हो को पर लोग बेजा पड़ता है अलदोनी यां पितोग हमारे जो बीश्टिक का हॉस्पि अबलेबल नहीं कोई कोई कोचिंग कलासे यहां वह पाती है और ना कोई ऐसी शिक्षा का कोई वह ता जो पड़े लिखे जो बजु होते हो आगे सटेल हो जाते हैं और यहां रहाना नहीं चाहता है क्योंकि यहां हवा और पानी थोड़ा इक भी दह द दीन दिन दैन बदलता जा रहा है पानी की समय क्योंकि यह है क्योंकि पानी की समस्या जो मार्या एपले आप शक्यां चलती थी और तो चक्ंशह लोगों का गोर पानी का समच्या होने वाले क्योंकि पहले तो जंगल हुआ करते हैं जंगलों का दुवान अभी कुछ साल से बंद है क्योंकि सरकार ने गैस का बंदबस्त कर रखा है तो इसलिए थोड़ा हो है मगर पानी की समच्या होने वाली है जो कि 20 साल के अंदर हम लोगों के एक लड़ाई हमने पानी की लड़नी पड़ेगी उत्त्राखंट के लगभग हर जिले की यही कहानी है लेकिन ऐसा भी नहीं कि यही इसकी तैय नियती है सरकार कई सतरों पर कदम उठा रही है इस पलायन को काबू में करने के लिए जैसा की अल्मोडा के पास ही इस मनमोहक बेरी नाग में पलायन से निपटने की काफी तैयारियां प्रशासर ने कर रखी है यहीं के सबसे वर्ष्ट अधिकारी विवेक प्रसाद बताते है लोहalar है अब सक्षय लगया सासरम ने कभी प्रयाज किया है कि इसमें ढ़ेन ढुके लोहो Sawta और इस स्कम MYम्में छोह paper रही है लोगह लोग्नाई प्रमोड़ करने के घमानगे क्ये स्कीम जला रही है मैं चमोली मैं बीते पारивे रहां, मैं आप दिन साल मैं जो अब इस ते कम कर रहा हूं, तो गर्मेंट काफी स्कीम साती है, जिसे गाउं मेलोके नोग महाँ को लगाया है, अब काफी गर्मेंट ने ने खेती के लिए प्रवोड किया गर्मेंट ने इस तैप इस तरह पी चल देगा है, इसलिए जो यहां पर जो रेर प्लांस होते है में अधिसमें प्लांस हैं, रेर्ष प्लांस हैं, इसे प्लांस को लगाया जाए को चाहिए थे प्धेंगे लोग मेंटेश जो रुख पाएंगे हैं इहां इंटरनेट है, शबच्छी स्वीड़े हाट पे हैं और सब शखाय मिल लही हैं, तो मेंटेटिलिस्टिक जो हम आपड़ाई किया है, जोने होग तो इसके निए ब्सक्राश जब रहे हैं, इसको प्रहाओ पड़े गए। मेरा जोग प्राश करह एक्षिक कर रहे हैं, प्राश का रहे हैं, ठीचर रूके यहाँ पर, उनके काफ़ इंसेंटिभ दे रही हैं उननों को और कफी छिंसेंटिव देरी डॉक्टर्स को भी टीचर्स को भी कि रुकें यहां पर और कुछ सफलता मिल लगी है असपें और कास के अफ़कता है असफलता जो भी लेगी इस पर कार दोशनुगा उत्राखंट से पलायन का सिलसिला यहां के पर्यावरण से भी जुड़ा है इसका सब से स्पष्ट उधारण है यहां के सूखते जा रहे जल स्रूत कम पानी का खम्याजा यहां के किसानों को भुगतना पड़ रहा है कम उपच का मतलब परिवार के पालन पोशन के लिए कम पैसा शायद बहतर भविश्य के लिए इन्हें पलायन में उम्मीद की किरन दिखती है कुमाव विश्वे ध्याले के पूर इत्यास प्रमुक और पूरे उत्राखंड की जानी मानी शक्सियत हैं डॉक्टर शेखर पाठक पलायन सिर्फ बुरे के लिए होता है यह कहना ठीक नहीं होगा ऐसा मानना है डॉक्टर पाठक का अगर सुरू से थुरू किया जाए तो दरसल जो माइग्रेशन है या ओट माइग्रेशन है वह एक तरीके से यूमन हिस्ट्री के प्रार्म से यह शुरू हो गए थे एक जमाने में एथरिक माइग्रेशन होते थे एक डिफिकल्ड जोग्रफी से एक शाक्रत सरल जोग्रेशन की तरफ लोग माइग्रेट करते थे बड़ा स्वा बाग था यह पुराने जमानी किती लेकिन आभी वह हम लोगों के माध्यं से वफिए दूसरे डेस की तरफ कjemुनकर अफ्रिका से mega मन के वहा गए उप उरप करने के लिए तो अलग-अलग तरीका हमारी यहां से примroiksi गें बात मैं से पॉलिटिकल सोशल लीडर भी बने जो अभी जो जिस माइग्रेशन की बात हो रही है उत्राखंट के संदर में और यहां के खास यहां की पॉलिटिकल एकोनोमी यहां की एकोलोजी को समझने के संदर में वो माइग्रेशन एक बिलकुल भिन्ने तरीके का परिद्रश्य है बलकि यह हुआ कि मेडिबल टाइम्स में अलग-अलग जगहों से लोग माइगरेट करके यहां और उन्होंने जहां के समाज कूबनाया और उससे पहले जो एक्सिन होए उसमें पूराने निगरोइटे फिर उसके बाद कशॉईटस थे उसके बाद मेंगलोड लेंड में र सोसाइटी है उसका निर्मार हुआ तो ये पहली बार अंग्रेजियों के आने के बार तूटा जब लोगों ने अपने गाउं से बाहराना सुरू किया कुछ नए इंटर्बंशन हुए जैसे मैंने बताया हेल स्टेशन जैसे मैंने बताया केंटूरमेंट्स जैसे पिर एक विवस होके बाहर जाना पड़ा उसमें ज्यादा आप अन्सकिल्ड बनके गए तो भनमजवा बने मामुली रेस्टूरेंट्स में होटलों में घरू में नौकर वगरे बने लेकिन दूसरी और शिक्षा में इजाफा हुआ तो शिक्षा के इजाफे ने क्या हुआ शिक्ष को यानि की बलाइन को कॉन्णनम किया जाता है तो मैं यह कहना चाहता हूं कि बहुत सारे ओप्शंस आपको देता है चेंज के और दुनिया में क्या हो रहा है उसके साथ अगमेडेट करने के कि दुनिया जोटी हो गई है पलाइन आपको खिलने के मौके देता है उड़ने के मौके देता है लेकिन पलाइन की एक सीमा होनी चाहिए उत्राखंड के ही नामी परियावरन विध है अनूप शाह शायद ही यहां का कोई इलाका हो जो इनकी निगास से बचा होगा कैसे देखते हैं वो पहाडों से हो रहे इस पलाइन को पिसले पचास सालों से मैं पहाडों में घूम रहा हूँ और आपने सही मुद्दा उठाया जो पलाइन का जहां तक सवाल है उसके एक रीजन नहीं है काई रीजन है उसका इन्वाइरमेंट से जुड़ा हुआ है वाइल लाइप से जुड़ा हुआ है और दूसरा नौकरी की चाहत और कमाई वगरा तो कई मुद्दे हैं तो मैं जो शुरुवात करूंगा एक तो जो यह फॉरेस्ट है हमारे तो यह बहुत तेजी से डिटोरियेट हो रहे है और दूसरा यह एसे ड्रेंस वगरा हो रहे है लाइकेंस खतम हो रहे है उससे यह होता है कि आपका इन्वारेमेंट आपके स्वाइल वगर भी डिटोरियेट करती है जिसे लोग आपने कहते हुए सुना होगा कि आप पहले फसल बहुते थे आप होती नहीं है उसमें हमें कोई फाइदा नहीं हो रहा है तो बर्ड इंसेक्ट कीड़े जादे हो गए बीमारियां बढ़ गई तो वो एक बहु हुँ जो लिकोट और यह आसपास की अगर बात करूं तो वहां पर वन फोर्थ बर्ड पॉपलेशन रह गई तो इसमें कोई अतिस्योगती नहीं है जो हमारे देखते देखते हो जड़ी बूटियां कम हो रही यह हो रही तो कई चीज का रोल है कई एंटिबाइटिक की तर हो रही है तो यह एक भी बहुत बड़ा फेक्टर है कि पलायन की मार को कितना और जहलेगा उत्रा खंड हाला कि इसे रोकने के प्रयास तो किये जा रहे हैं पर इस सवाल का जवाब फिलहाल तो मिलता दिख नहीं रहा पर उमीद की जानी चाहिए कि कश्ट के ये बादल जल्दी ही छटेंगे झाले कि झाले कि लाजी है झालधे झाल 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 झाल